हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इटूब चनल पर तो इस उड़ों में हम आपको तनिवाले हैं कि अगर वाटसप पर कोई मेसेज आता है तो पता नहीं चलता है तो कैसे इस प्रॉलम को सही करेंगे तो देखे इसके लिए आपको अपने वाटसप को ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद उपर की साइड थ्री डॉट का ओप्सन इस पर क्लिक करना है फिर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ओप्सन मिलेगा notification नाम का notification वाले option पर click कर देना है फिर आपको उपर 3 dot का option मिलेगा इस पर click करना है फिर आपको reset notification setting पर click कर देना है फिर आपको यहां से reset कर देना है इतना करने के बाद आपकी problem 100% सही हो जाएगी अब देखिए इतना करने के बाद back आना है home screen पर अब आपको अपने setting में जाना है आ जाना आए थोड़ा नीचे यहां पर एक option मिलेगा आप नाम से या फिर आप management नाम से जहां पर सभी आप रहते हैं तो गाईस इस पर आपको click कर देना है फिर आपको ऊपर option मिलेगा आप management या manage आप नाम से सबसे ऊपर इस पर click करना है अब यहां पर आप उपर search आपको इस पे क्लिक करना है और यहां से अगर यह बंद होगा इस परकार तो इसे चालू कर देना है और यहां पर जितने भी टिक हैं सभी लगे होना चाहिए जो बंद रहेगा उसे यहां से चालू कर देना है देखे, सब भी हमारा चालू है केवल एक यहां पर बंद है तो इसे रण देना है और सबी को चालू कर देना है तो देखे, बैक आते हैं अब अगर सर्च करने कोई प्रॉलम आ रही है वार्टसप को तो आप नीचे आएंगे W पर तो वार्टसप मिल जाएगा इस पर क्लिक करके आप यहां से भी कर सकते हैं इतना करने के बाद होम स्क्रीन पर आना है अब अपने मुवाइल को एक बार स्विच ओफ करके स्विच ओन करना है रिबूट यारी स्टाट भी कर सकते हैं रिबूट यारी स्टाट कैसे करेंगे मुवाइल का जो पावर बटन जिससे मुवाइल को लोग करते हैं इसे दबा कर रखना है 4-5 सेकेंड के लिए तो यहां पर रिबूट को उप्शन मिल जाएगा इस पर क्लिक कर देना है इस तरीके से या उपर तरह स्लाइड करने को उप्शन आएगा स्लाइड कर देना है आपका फोन स्विच ओफ होकर अपने आप स्विच ओन होगा कुछ भी डिलिट नहीं होगा सब कुछ आपके फोन में रहेगा और आपकी प्रॉलम में जो है 100% सही हो जाएगी और गैस इस तरीके से आप स्थेक कर सकते हैं तो आज कर दों बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू